हैलो अब लोका सुवा रहत है तो आज हम इस video में बात करेंगे कि आप data का data mail कैसे करेंगे तो mail करने के लिए पहले आप टेली open कर लेज़े देन आपको एक चीज और चेक करना पड़ेगा कि आपका टेली का data कहां पर से होता है मतलब कौन से path पर से होता है और चेक करने के लिए आप data के option पर जाइएगा आप आल्ट के साथ वाई प्रेस किजएगा देन data path देन company data आपका ये path है जहां पर आपका टेली का data save होता है तो आप ये manually जा सकते हैं या फिर आप copy कर लिज़े ctrl c then back उसके बाद आप जिस company का data send करना चाहते हैं उनका number देखना पड़ेगा पर आप टेली में पांच company रन करते हैं तो पांचों का number different different होगा आपको check करने के लिए आल्ट के साथ F3 प्रेस किजएगा तो आपके सामने सारी company आप ये दिख जाएगी जितने भी आप टेली में रन करते हैं जैंबल के लिए मैं इससे send करना जाता है 100 double port तो back उसके बाद पर दिस पीसी में जाना है कि दिस पीसी में जाने के बाद आप यहां पर पात जो कोपी किये थे पेस्ट कर देजिए ctrl v then enter आपके पास सारी company पूलिड आएगी जितना भी आप टेली में डन करते हैं तो मैं इससे send करना चाहता हूं send to compressed आपको data send करने से पहले करना पड़ेगा जिप फॉर्मेट में convert करना पड़ेगा तो आप यहां पर जिप फॉर्मेट में convert कर लिजएगा data convert होने के बाद आप इसे mail से send कर सकते हैं तो देख लेते हैं mail से कैसे send करेंगे तो मैं इनको कोपी करके desktop पर ले जाता हूं मैंने copy करके desktop पर यहां पर ले आता हूं तो मैं यहां पर data को paste कर लेता हूं then आप किसी भी browser में mail open कर लिजएगा मैं यहां पर कर लेता हूं already मेरा है compose to में जिनको आपको send करना है तो मैं mail याड़ी ले लेता हूं कि सब्जेक्ट चूब भी आप लिखना चाहते हैं यहां पर जो भी mention करना चाहते हूं कर सकते हैं then file attach मेरा data desktop पर है तो मैं select कर लिया open इसके बाद यह आपको पूरा load हो जाएगा then send पर करना तो मैं यह load होने देता हूं wait कर लेते हैं तो यहां पर हमाया data load हो चुका है then आप send पर क्लिक कर दिजें तो आपका data send हो जाएगा thanks for watching